नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है competition community में और संग्राम सीरीज के तहत हम आ चुके हैं लेकर आप सभी के लिए geography भारत के भूगोल का लेक्चर नंबर थ्री। लेक्चर वन और जो टू है वो आप सभी ने देखा होगा, यदि नहीं देखा है तो आप जाएं और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आपने नहीं किया है, और जाकर जरूर देखिए, क्योंकि लेक्चर वन और जो टू है वहां पर मैंने बहुत इंपॉर्टेंट दो टॉपिक्स जो है वो डील किया हुआ है। पहला जो टॉपिक आपको देखने को मिलेगा वो भारत की भौगोलिक स्थिति से विशेष रूप से जो तटीय मैदान है उनसे संबंधित है, मतलब वहां से कोई भी क्वेश्चंस आएंगे तो आपसे बनने वाले हैं। और जो सेकंड जो वीडियो मैंने बनाया था वो भारत में ऊर्जा विशेष रूप से हम बात करते हैं तो वो आपकी रीन्यूएबल एनर्जी यानी कि ऊर्जा के जो नवीनीकृत संसाधन है उनसे संबंधित था। आज का यह जो विषय होगा या आज का जो यह टॉपिक जो हम लेने वाले हैं वो लेने वाले हैं भारत में वनों के प्रकार। अब ये तो एक रैंडम क्वेश्चन है कि भारत में वनों के प्रकार कितने हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन जो है दस नंबर का यहां पर आ सकता है। सवाल यह है कि सर आप हमको ये बताइए कि दस नंबर के अलावा आठ चार दो में आएगा तो कैसे लिखेंगे, तो सिंपल दो नंबर के क्वेश्चन भी आ सकते हैं, भारत में वनों के कितने प्रकार हैं। अगर सिर्फ आएगा तो कुछ नहीं करना है आपको, पांच जो वनों के प्रकार है अभी बताऊंगा मैं, वो अपने को नाम यहां पर लिखने होंगे। चार में आएगा तो थोड़ा थोड़ा विस्तार कर देंगे, चुपचाप अपन मैप भी बना सकते हैं। आठ में आएगा तो थोड़ा और एक्सटेंड करेंगे, और दस और आठ का लगभग मैंने बताया कि ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, थोड़ी सी एक आध दो चीजों को आपको लाइन में लिख करके सेंटेंस में लिखनी होती है, या आठ नंबर के क्वेश्चन में कुछ चीजें थोड़ी सी कट शॉर्ट हम यहाँ पे कर देते हैं। अब ऐसा नहीं है कि आठ नंबर का क्वेश्चन है तो हम एक काम करते हैं तीन या चार टाइप लिख लेते हैं दस नंबर का, तो नहीं, टाइप तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा, पांच प्रकार आपको लिखने पड़ेंगे जो बेसिक india में है, ठीक है, ओके। अब यहां पर क्या क्या चीजें बीच में स्किप करेंगे नहीं करेंगे वो सब हम चर्चा करेंगे, लेकिन इसके पहले बड़ा सवाल यह है सर ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा तो हम बना लेंगे, आप हमें ये बताएं, कई बार क्वेश्चन घुमा के देता है और वहां पर भी मैंने देखा है बहुत से अच्छे अच्छे जो ज्ञाता लोग हैं, जो आ, मतलब कहना चाहिए जो बहुत अच्छे पहुंचे हुए लोग हैं, वो भी यहां पर गलती कर बैठते हैं। क्वेश्चन जैसे आया था लाइक यहां पर हम देखें, जहां तक मुझे याद आ रहा है फोर मार्क्स में था क्वेश्चन, वो पूछा गया था कि भारत में वनों के प्रकार और जलवायु से संबंध, जलवायु से संबंध आ गया क्वेश्चन, ठीक है, रिलेशनशिप विथ क्लाइमेट, वनों के प्रकार, क्वेश्चन ये था। आप समझना था आपको, क्वेश्चन एग्जैक्टली यही था, वनों के प्रकार, टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट, वनों के प्रकार यानी कि types and relationship with climate, relationship with climate, question यही था। अगर मैं इसको यूं कहूं, जहां तक मुझे याद है फोर मार्क्स का क्वेश्चन था, चलो आठ का भी रहा होगा या चलो दस का भी रहा होगा, आठ, दस, जो भी है, ठीक है। मैं तो दस लेके चलता हूं, जहां तक दस या चार ऐसे समथिंग कुछ था, चलिए टेन नंबर्स का भी था। सो, अगर हम यहां पर बात करते हैं दस नंबर यानी कि हमारे पास है लगभग वन ट्वेंटी फाइव वर्ड्स, एक सौ पच्चीस शब्द सीमा है। सीमा को आप विशेष रूप से ध्यान रखना है, एक्सीड नहीं करना है। एक सौ पच्चीस बोले तो भाई आप एक सौ पंद्रह, एक सौ बीस तक भले रुके, एक सौ पच्चीस को आप तीस चालीस ऐसा ना करें, बेटर है। या जितना स्पेस आपको वहां पर दिया हुआ है आप कोशिश करें कि उतने स्पेस में ही अपने आंसर जो है वो वहां पर लिखें। आपको अतिरिक्त मेहनत, शक्ति प्रदर्शन की आवश्यकता यहां पर महसूस नहीं होनी चाहिए, ठीक। सो यार क्वेश्चन ये था कि वनों का प्रकार अगर सिंपल आपको पूछा जाता है, जैसे कि यहां पर दिख रहा है भारत में वनस्पति का प्रकार या वनों का प्रकार, है ना, दस नंबर का क्वेश्चन आता, आप आराम से इसके लिख देते सर कितने प्रकार हैं, तो आप बता दो जी। यहां पर सबसे पहले आप बता दो कि सर वनस्पति के प्रकारों की जब हम यहां पर बात करते हैं then we have total number of five basic types. पहला जो होता है उष्णकटिबंधीय, चलिए मैं इसको दूसरे पेज में ले लेता हूं। पहला जो हो जाता है वो होता है उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय सदाबहार, क्या हो जाएगा सदाबहार, ठीक है। इसी में फिर सब डिविजन्स वगैरह हम देखते चलेंगे। सेकंड जो आपका टाइप होता है, यहां पे आ जाए, सेकंड जो होता है वो होता है उष्णकटिबंधीय। एक काम करता हूं मैं थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट करके लिखता हूं ताकि इसमें पूरी चीजें आ जाए, है ना। इसमें हम पांच कॉलम बना ही लेते हैं ताकि हमारे पास स्पेस जो है वो पर्याप्त रहे और एक ही में ही आपको पूरी चीजें यहां पे नजर आ जाए। तो सेकंड क्या बताया मैंने, सेकंड है उष्णकटिबंधीय, इसको हम कह सकते हैं पर्णपाती। क्या बोलेंगे, पर्णपाती, यानी कि डेसिडियस, इंग्लिश में भी बताएंगे, डोंट वरी। तीसरा हो जाएगा आपका, ये आपको मिलेगा उष्णकटिबंधीय कटीले वन, इंग्लिश में लिखेंगे ट्रॉपिकल थ्रॉन एंड स्क्रब, ठीक। नंबर फोर जो हो जाएगा आपको मिलने वाला है पर्वतीय वन, इसमें उष्णकटिबंधीय नहीं है, सिंपल पर्वतीय माउंटेन फॉरेस्ट। और नंबर जो फाइव ये आपको मिलने वाला है, इसको हम कहेंगे मैंग्रोव वन। क्या कहेंगे इसको हम, मैंग्रोव वन। ये आंसर लिखने का तरीका ये भी हो सकता है, आंसर मैंने आपको इस कॉलम में बनाया, वर्टिकली आपको बनाया है, आप हॉरिजॉन्टल भी बना सकते हैं। मतलब आपने उष्णकटिबंधीय सदाबहार लिखे, पूरी उसकी विशेषताएं डाल दी, फिर नीचे पर्णपाती डेसिडियस लिखा, पूरी विशेषताएं एंड ऑल एवरीथिंग डाल दिया, कटीले लिखा एंड ऑल डाल दिया, पर्वती, आपको जो अच्छा लगे। ये ऐसा कोई रूल या ऐसा कोई नियम नहीं है, ना ही इस प्रकार की कुछ चीजें हैं कि आपने ऐसा बना दिया तो आपको ज्यादा नंबर मिलेगा, वैसा बनाओगे तो नहीं, कुछ नहीं है। हाँ, बस इतना जरूर है कि कीवर्ड्स हैं, इंपॉर्टेंट चीजें हैं, उसका ख्याल आपको अवश्य रखना है। बहरहाल मैं वापस आता हूं, ये हमारे पास पांच प्रकार है। सदाबहार यानी कि ट्रॉपिकल एवरग्रीन, उष्णकटिबंधी पर्णपाती ट्रॉपिकल डेसिडियस, देन उष्णकटिबंधी कटीले यानी कि ट्रॉपिकल थॉर्न एंड स्क्रब, कटीले वन एवं झाड़ियां बोली जाती है, इसको याद रखना।
कटीले वन एवं झाड़ियां, ट्रॉपिकल थॉर्न एंड स्क्रब। पर्वतीय यानी कि माउंटेन फॉरेस्ट, मैंग्रोव फॉरेस्ट यानी कि आपका सिंपल मैंग्रोव वन, वेलांचली वन, अनुप वन, बहुत सारे इसके नाम है। लिटोरल फॉरेस्ट भी इन्हें कहा जाता है, याद रखिएगा। इंग्लिश में बहुत सारे नाम है इसके भी, लिटोरल फॉरेस्ट इन्हें कहा जाता है, ठीक है। टाइडल फॉरेस्ट, लिटोरल, हिंदी में ज्वारी वन, मैंग्रोव वन, अनूप वन, वेलांचली, ये सब इनके प्रमुख नाम है, ठीक। सवाल ये था कि ये तो सिंपल प्रश्न है सर, आसान सा क्वेश्चन है, तब हम बना लेंगे। प्रश्न ये पूछा था कि जलवायु से संबंध, रिलेशनशिप विद क्लाइमेट, तो आपको इसको समझना है, वर्ड को पकड़ना है, ठीक है। मैं यहां पर यह नहीं कह रहा हूं कि आप एज इट इज इस क्वेश्चन को बनाएं, हम यहां पर यह भी बताने वाले हैं कि भाई जब आपसे 2, 4, 8 में भी अगर पूछे जाएंगे तो क्या-क्या चीजें वहां पे वैल्यू एडिशन करनी है, क्या-क्या चीज वहां पे आपने डालनी है। सो, अगर यहां पर मैं बात करूं तो जलवायु के साथ, तो जलवायु जो मिलकर बनता है या जलवायु का जो बेसिक आपका एलिमेंट होता है वो होता है तापमान होता है, तत्व, और एक होता है आपका वर्षा। अगर मैं वनों को तापमान और वर्षा के आधार पे बना दूं तो, क्योंकि जलवायु का मतलब ही है भाई जिसमें तापमान है, जिसमें टेम्परेचर है, जिसमें वर्षा है, हम इन्हीं सब चीजों का ही तो ध्यान रखते हैं। और इसके आधार पे अगर हम वनों का वर्गीकरण कर लें, जैसे कि सर अच्छा इसमें अल्टीट्यूड यानी कि ऊंचाई भी खैर आ जाएगा। फिलहाल मैं यहां पर देख लेता हूं तापमान, भाई जहां पर तापमान जो है वो आपके मध्यम है और साथ ही साथ आपका वर्षा अच्छा खासा है, मतलब 200 प्लस सेंटीमीटर में है, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि वो सदाबहार वन होंगे। जहां पर तापमान थोड़े ज्यादा है और वर्षा भी थोड़ी मध्यम है, हम कह सकते हैं पर्णपाती वन होंगे, गर्मी आती है और पत्ते झड़ा देते हैं। जहां पर तापमान थोड़ा ज्यादा है, समझना तापमान आपका साधारण है, वर्षा बहुत ज्यादा है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पेड़ पौधों की सघनता, उनका जो घनत्व है, डेंसिटी इतनी ज्यादा होती है कि तापमान वहां पे रहेगा नहीं, 22-24 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा नहीं होता, अभी हम चर्चा करेंगे फिलहाल। सो, ऐसे जगहों पर आपको सदाबहार यानी कि आपको एवरग्रीन मिलेगा। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूं तो ऐसे क्षेत्र जहां पर तापमान थोड़ा ज्यादा है, थोड़ा मध्यम है, मध्यम से थोड़ा ऊपर है, और यहां पर बारिश एक मानसून के मौसम में होती है, पत्तियां गिरा देते गर्मी के मौसम में, गर्मी मिलती है, ज्यादा नहीं बट पहले की तुलना में थोड़ी ज्यादा गर्मी, ऐसे जगह आपको पर्णपाती। और जहां पर बारिश बहुत कम है, तापमान ठीक ठाक है, तो आपको यहां पर मिलेंगे कटीले वन और झाड़ियां मिलेंगी। जहां पर तापमान बहुत कम है, ऊंचाई है, अल्टीट्यूड है, यहां पर पर्वतीय वन है, समुद्र किनारे के जो वन है, यहां पर आपको मैंग्रोव मिलेगा। तो बेटा करना कुछ थोड़ी था, वो कुछ नहीं था, ये तो वैसे ही तुमको आंसर में लिखना है, वो बस बता देना था तापमान वर्षा, तापमान वर्षा, इसको हाईलाइट करना था हर जगह पर, दैट्स इट.
यही था जलवायु का वहां पर प्रभाव, या यूं कहें जलवायु से संबंध। तो आपको लास्ट में लाइन कंक्लूड कर देनी थी कि इस प्रकार से जहां पर तापमान अधिक है या जहां पर तापमान मध्यम है और वर्षा ठीक ठाक है वहां पर इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। जहां पर तापमान आपका अधिक है और वर्षा बहुत कम है वहां पर इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। समुद्र किनारे क्षेत्रों में इस प्रकार के वन पाए जाते हैं और पर्वतीय ऊंचे क्षेत्रों में इस प्रकार के वन जहां पर तापमान बहुत कम होता है। यही चीज आपने कंक्लूड करनी थी और कुछ नहीं था, जो मेन आंसर अपन लिखने वाले हैं। समझ आ रहा है? आइए तो मेन आंसर की हम लोग यहाँ पे चर्चा करते हैं, बात करते हैं। जब उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों की, और देखो जब भी आप नोट्स बनाएं, जब भी आप आंसर राइटिंग कर रहे होते हैं तो 90% जो तरीका होता है ऑलमोस्ट आपका सेम होता है। बस फर्क इतना है कि जब छोटे क्वेश्चंस आएंगे तब तो आप ऐसे आंसर नहीं लिखेंगे, छोटे क्वेश्चन आएंगे तो सिंपल अपने को क्या कर देना है, इनके टाइप्स लिख के यहाँ पे छोड़ देना है। बहरहाल उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, इसे एक और अन्य नामों से हमने क्या बोला, एवरग्रीन, एवरग्रीन, इन्हें वर्षावन भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं हम इसको? वर्षावन, यानी कि रेन फॉरेस्ट। तो बेटा हमने क्या लिख लिया, देखिए अपन की पॉइंट्स बनाते चलते हैं। अन्य नाम क्या कह सकते हैं, तो आप चलिएगा अन्य नाम, तो हमने देख लिया अन्य नाम में हमने इन्हें वर्षावन यानी कि रेन फॉरेस्ट कहा। फिर हम चलते हैं यहां पर, नेक्स्ट है भाई इसका जो जलवायुवीय विशेषता है वो क्या क्या चीज है, क्लाइमेटिक कंडीशंस, जलवायुवीय विशेषताएं। तो आप बता दीजिए कि भैया देखिए 22-24 डिग्री सेल्सियस यहां पर क्या होता है, ये टेम्परेचर होता है, तापमान होता है, है ना। आप लिखिएगा पूरा तापमान। साथ ही आप यहां पर बताना वर्षा, इसी में ना वर्षा, तो 200 सेंटीमीटर प्लस, इससे अधिक क्या होनी चाहिए यहां पर, वर्षा होनी चाहिए। तब आप कह सकते हैं कि किस प्रकार के वन होंगे तुम्हारे सदाबहार। और क्या बता सकते हैं विशेषताओं में, अन्य विशेषताओं में चले, अन्य विशेषताएं, तो विशेषताओं में यह हो सकता है कि ये कैसे रहते हैं साल भर, वर्ष भर कैसे होते हैं ये, हरे भरे, एवरग्रीन। एक विशेष मौसम में अपनी पत्तियां नहीं झड़ाएंगे। ये जो वन होते हैं वो एक साइकिल में, मतलब मान लेते हैं हमारे पास 25 प्रकार के वन हैं, तो 25 प्रकार के वनों में कोई जनवरी में, कोई फरवरी में, कोई मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ऐसे समय समय पर अपने जो है पत्तियां ये झड़ाते हैं। समझ आ रहा है? तो इस प्रकार से इन वनों की खासियत होती है। दूसरा अगर यहां पर हम बात कर लेते हैं तो भाई इन वनों की जो ऊंचाई होती है, औसत ऊंचाई, एवरेज हाइट, देखिए सब जगह अलग अलग चीजें आपको मिलेंगी, ठीक है ना। तो एवरेज हाइट जो होती है वो लगभग 60 मीटर की होती है। यहां पे जो मिट्टियां पाई जाती हैं वो ज्यादा उपजाऊ नहीं होगी, इन वनों में मिट्टियां जो है वो अनुपजाऊ होती हैं। बोले सर क्या बात करते हो, अनुपजाऊ क्यों भाई, इतना ज्यादा यहां पर वनों में सघनता है, इतनी ज्यादा पेड़ पौधे हैं। तो बोले बेटा कौन बोला कि पेड़ पौधों के लिए मिट्टी का उपजाऊ होना जरूरी है? आप देखो चट्टान में भी पेड़ उगाते हैं, क्या चट्टान में खेती होती है? बोले नहीं।
उपजाऊपन का मतलब है उसमें ह्यूमस की मात्रा, उसमें ऐसी मात्रा, ऐसे पोषक तत्वों की मात्रा जिससे आप खेती का कार्य कर सकें। तो खेती है, कृषि, वो तो भाई उपजाऊ मिट्टी में ही होगी, इस प्रकार की मिट्टियों में नहीं होती है। लिचिंग हो जाता है क्योंकि तापमान, सॉरी, जो सूर्य का प्रकाश है वो नीचे धरती तक जाता नहीं है और मिट्टियों को वहां पे जो मौजूद मिट्टी है उसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते। दैट्स वाई मिट्टियां यहाँ पे अनुपजाऊ होती हैं। इसके बाद हम यहां पर चलेंगे क्षेत्र में कि ये कहां कहां पर पाए जाते हैं, कि किस किस एरिया में पाए जाते हैं। तो क्षेत्र क्या हो जाएगा बेटा आपका, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है ना, क्षेत्र और वृक्षों के प्रकार याद रखिएगा। क्या क्या, क्षेत्र और वृक्षों के प्रकार, मतलब कौन कौन से प्रकार के वृक्ष यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। तो क्षेत्र में आ जाएंगे हम लोग कि कौन कौन से क्षेत्र में ये पाया जाता है। तो क्षेत्र हो जाएगा आपका पश्चिमी घाट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपका अंडमान हो जाएगा, अंडमान निकोबार हो जाएगा। इसके अलावा आपका नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं, पश्चिम बंगाल के उधर पूर्वी हिस्से से लेकर आपको मेघालय है, असम है, ठीक है ना। इसके अलावा आप त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम एंड ऑल, यहां पर नागालैंड, ये सब जगह पर आपको सदाबहार जो वन है वो आपको देखने को मिलेगा। क्षेत्र के बाद जो है हम चलते हैं वृक्ष के प्रकार, कितने प्रकार के वृक्ष, क्योंकि वृक्षों के नाम आपको पूछ सकता है, वृक्षों के नाम जो है वो आपसे पूछ सकता है। तो यहां पर आ जाएं वृक्षों के नाम। तो वृक्षों के नाम में कौन कौन से सदाबहार वन है, तो जैसे कुछ नाम आपको याद रखने हैं, महोगनी, महोगनी, रोजवुड, इसको मैं थोड़ा ऊपर ले लेता हूं, बाद में नीचे कर लूंगा। क्या क्या है, महोगनी, रोज वुड, ठीक है, आबनूस, आबनूस, ये सब बड़ी लताएं, पेड़ पौधे, घने जंगलों के एक वृक्षों के जो है वो नाम है, ठीक। तो आपने यहां पर देखा क्या क्या देख लिया। सबसे पहले आपने इसके अन्य नाम आपने देखे, यानी कि कुछ अलग नाम है तो हमको बताने क्या बोला, हाँ जी सर बिल्कुल बता दीजिए। जलवायु कंडीशंस आपने देखी, विशेषताएं देख ली, कैसे कैसे विशेषताएं हैं, ऊंचाई देख लिया, मिट्टियां देख ली, क्षेत्र देख लिया और वृक्षों के आपने यहाँ पर नाम जो है वो देख लिए। तो इतनी चीजें एटलीस्ट आपने पता, देखिए अलग अलग वनों के प्रकार में कुछ कुछ चीजें एक्स्ट्रा मिलेगी, कुछ कुछ चीजें आपको कम मिलेगी, ठीक है। तो ये बेसिक थे जो सदाबहार वनों से संबंधित चीजें आपको। अच्छा, दो नंबर का क्वेश्चन भी यहां से ऑलरेडी आपको पूछा जा चुका है। अब हो सकता है अब दो नंबर का क्वेश्चन यहां से आया है तो हो सकता है आने वाले समय में जो क्वेश्चन है वो यहां से आ जाए, दो और चार नंबर का यहां से पूछ दिया जाए। दो का अभी तक आया, चार नंबर का हो सकता है यहां से क्वेश्चन आपको पूछ दिया जाए। जैसे पर्णपाती यानी कि डेसिडियस फॉरेस्ट की हम यहां पर बात करते हैं, इसकी खासियत बड़ा, इसको भी दो प्रकार में हम देख सकते हैं। हालांकि यहां पर भी दो प्रकार मिलेगा, सदाबहार और अर्ध सदाबहार। जहां पर बहुत ज्यादा सघन है उसे सदाबहार कहेंगे, जहां पे सघनता थोड़ी कम है उसे अर्ध सदाबहार कहते हैं। पर्णपाती में भी दो मिलेंगे, एक है आपका आर्द्र पर्णपाती और एक है आपका शुष्क। आर्द्र बोले तो आपका मॉइस्ट और एक आपको मिलने वाला है यहां पर ड्राई। आर्द्र बोले तो कितना है यहां पर? 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा, और यहां पर आपका 70 टू 100 सेंटीमीटर वर्षा। क्लियर? कितने से कितना? 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा, और एक नीचे जो है वो हो जाएगा आपका 100 टू 200 सेंटीमीटर वर्षा, सॉरी 70 टू 100 सेंटीमीटर वर्षा। मतलब जहां पर वर्षा थोड़ी ठीक ठाक होगी वहां पर आर्द्र मिलेगा, और जहां पर वर्षा थोड़ी कंपैरेटिवली कम होगी वहां पर आपको शुष्क यानी कि ड्राई मिलेगा। एक खासियत और है कि भारत में सर्वाधिक जो वन है, याद रखना, सर्वाधिक इसी प्रकार के वन पाए जाते हैं। क्या बोला मैंने? सर्वाधिक वनों की जो मात्रा है वो कौन सी है? इन्हीं की है, सर्वाधिक। ये आपके पर्णपाती प्रकार के वन पाए जाते हैं। इन्हें हम मानसूनी वन भी कहते हैं। इन वनों को क्या कहा जाता है? मानसूनी वन। क्यों कहते हैं जी? क्योंकि ये मानसून की वर्षा पर क्या है? आधारित है। देखिए पॉइंट्स बनते जा रहे हैं, वही एक एक लाइन या एक एक वर्ड ही आपके लिए पॉइंट्स है। सेंटेंस में कैसे लिखोगे, है ना, कि भारत में सर्वाधिक प्रकार के, सॉरी, सर्वाधिक क्षेत्रफल में पाए जाने वाला वो जो वन है वो कौन है? ये आपका उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है। ये मन मानसून वर्षा पर निर्भर है, इसलिए इन्हें मानसूनी वन भी कहते हैं। इमारती लकड़ियां होती हैं, मतलब आर्थिक दृष्टि से ये काफी महत्वपूर्ण है। आर्थिक इकोनॉमिकल दृष्टिकोण से इनका बहुत अधिक महत्व है, याद रखना, ठीक है। इसके अलावा अगर यहां पर हम बात कर लेते हैं क्षेत्र की, अगेन यहां पर हम बात करेंगे कि किन किन क्षेत्रों में पाया जाता है, तो ये लगभग पूरा आपका दक्कन का पठार, लगभग दक्कन का पठार और आपका सेंट्रल हाईलैंड यानी कि मध्य भारतीय क्षेत्र, या यूं कहें प्रायद्वीपीय पठार, एक वर्ड में आप लिख सकते हैं इसको, लगभग संपूर्ण प्रायद्वीपीय पठारों पर, किसको छोड़ के? पश्चिमी घाट को छोड़ के, है ना। तो प्रायद्वीपीय भारत में इन वनों का विस्तार है। अब आप यदि आप स्टेट लिखना चाहें तो आप लिख लो यार, कोई दिक्कत नहीं, आप सभी को पता है पेनिनसुलर प्लेटूस प्रायद्वीपीय भारत जो है वो कहां कहां या किसको किसको कहते हैं। तो प्रायद्वीपीय भारत में आप देखिए नीचे से आ जाए, यहां से गुजरात आ जाएगा आपका, राजस्थान के कुछ हिस्से, ज्यादा तो नहीं, ठीक। इसके अलावा अगर यहाँ पे बात करते हैं तो महाराष्ट्र के आपके पूर्वी महाराष्ट्र, पूर्वी कर्नाटका, केरल को छोड़ के क्योंकि यहाँ सदाबहार है, है ना, आपका तमिलनाडु है, आंध्रा है, तेलंगाना है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड, कुछ पश्चिम बंगाल के हिस्से और थोड़े बहुत आपके जो यूपी बिहार है वहां पे हिस्से जो है इसके अंतर्गत आने वाले हैं। किन वनों का? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, और इनफैक्ट अंडमान भी आएगा। और एक क्वेश्चन भी आया था कि वो कौन सा वन है, सॉरी वो कौन सा क्षेत्र है जहां पर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, सदाबहार और मैंग्रोव सभी प्रकार के जो वन हैं वो पाए जाते हैं। तो उनमें सभी प्रकार के वनों में कौन हो जाएगा? ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। क्षेत्र के बाद ये प्रायद्वीपीय भारत हो चुका। क्षेत्र के बाद हम जो चलते हैं वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर वृक्षों के नाम की चर्चा करते हैं। वृक्ष के नाम, वृक्ष। तो इनमें बहुत ही कॉमन जो वृक्ष आपको देखने को मिलेंगे, जैसे उदाहरण के तौर पे फॉर एग्जाम्पल यहां पे हम देख लेते हैं, आंवला है, शीशम है, खर्रा है, ठीक है। इसके अलावा आपका साल है, सागौन, थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, साल है, सागौन है, चंदन, ये सब के सब कौन से वृक्ष हैं तुम्हारे? पर्णपाती। ये एक विशेष मौसम में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, दैट इज वाई इन्हें हम क्या कहते हैं? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन कहते हैं। आप थोड़ा सा यहां पर भी देख पाएंगे, ये देखिए, ये जो वन आपको दिख रहा है इसको हम कहते हैं सदाबहार, यानी कि बिल्कुल कैसा है ये, एवरग्रीन है, बिल्कुल हरा भरा है। जबकि यहां पर जो वन आपको दिख रहे हैं ये कैसे हैं, ये तुम्हारे पर्ण, ये अपने पत्तियां गिरा चुके हैं, ये पर्णपाती आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर पत्तियां झड़ा चुके हैं, इसलिए कैसे वन हो जाएंगे तुम्हारे पर्णपाती। विशेष मौसम यानी कि जो बसंत ऋतु जब आती है तो ये जो वन होते हैं अपने पत्तियां गिराती हैं। पत्तियां गिराने के, के पीछे का जो लॉजिक है, जो कारण है, वो यही है कि आने वाले जो एडवर्स मौसम है, क्लाइमेट जलवायु है, विषमकारी जलवायु है, उसके प्रभाव से क्या हो सके, वो बच सके, इसलिए ये अपनी पत्तियां इस दौरान गिरा देती हैं। कटीले वन और झाड़ियों की यहां पर हम बात कर लेते हैं, तो कटीले वन और जो झाड़ियां हैं इसमें अगर हम बात करते हैं तो जहां पर 70 सेंटीमीटर से बिलो आपका वर्षा होगा, ये इस प्रकार के वन पाए जाएंगे। यहाँ पे तापमान उच्च रहता है, 30 डिग्री सेल्सियस से अधिक आपको तापमान देखने को मिलेगा इन क्षेत्रों में। ये वनों की जो ऊंचाई होती है वो काफी कम होती है, है ना, मतलब ऊंचाई जो है वो लगभग 2 मीटर के आसपास होती है। और इन वनों की पत्तियां स्मॉल यानी कि लिप्स जो रहती हैं वो काफी स्मॉल होती हैं। पत्तियां कैसी होंगी, काफी ज्यादा छोटी होती हैं, जबकि जड़ें क्या होती हैं इनकी, लंबे होती हैं। जड़ें जो है वो काफी इनकी लंबी होती है। सर इसके पीछे क्या कारण है? Leaves are very small but the roots are very long. What's the reason behind that? कारण ये है कि जो पत्तियां छोटी होती हैं ये कांटों में परिवर्तित हो जाती है, कांटों का रूप ले लेती हैं, और इस प्रकार यदि आप देखेंगे तो वो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया से बचती हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि पत्तियां बड़ी होंगी या पत्तियां ज्यादा होंगी, पत्तियां हरी होंगी तो वाष्पोत्सर्जन अधिक करेंगी। वो चाहती हैं कि पत्तियां ही ना रहें, और पत्ती देखो पत्ती का ना रहना भी तो नुकसान है, कैसे नहीं रहेगा, तो प्रकाश संश्लेषण थोड़ा बहुत आवश्यक है। दैट इज वाई ये पत्तियां जो है वो कांटों के रूप में, शूल के रूप में परिवर्तित होती हैं। वहीं इनकी जड़ें लंबी इसलिए होती हैं ताकि उनको पानी की आवश्यकता अधिक होती है, वो पानी के तलाश में नीचे जाती हैं, इसलिए जड़ें जो है वो इनकी लंबी हो जाती हैं। ठीक है, इसके अलावा हम यहाँ पर अगेन क्षेत्र पे आ जाते हैं। क्षेत्र जो है वो कौन कौन से है, तो एरिया जो आपको यहां पर देखने को मिलेगा क्षेत्र, तो यहां पर कौन कौन से कटीले वन झाड़ियों की हम यहां पर बात कर रहे हैं, तो विशेष रूप से गुजरात है, राजस्थान है, पंजाब, हरियाणा और तेलंगाना के कुछ क्षेत्रों में, मतलब शुष्क वाला जो रीजन होता है वहीं आसपास ये क्षेत्र में आपको देखने को, जहां पे बारिश बहुत आपका जनरली कम होगा, ऐसे क्षेत्रों में आपको देखने को मिलेगा। वृक्षों की अगर यहां पर हम बात करते हैं तो वृक्ष काफी कॉमन वृक्ष हैं, आप सभी को पता होगा। वृक्ष, वृक्ष में आप आ जाएं, आप देखें यहां पर आपको नजर आ जाएगा, जैसे उदाहरण के तौर पे बेर है, बबूल है, ठीक है, नागफनी है, खैर है, ये सब आपके इसके अंतर्गत आने वाले वृक्ष हैं। Got it. चलिए इसके बाद हम चलते हैं पर्वतीय वनों की कहानी देख लेते हैं। पर्वतीय वनों की खासियत क्या है? तो जो पर्वतीय वन होते हैं मेरे दोस्तों, ये तो अधिक ऊंचाई पर मिलेंगे डेफिनेटली, ये हाई एल्टीट्यूड पे मिलते हैं, हाई अल्टीट्यूड पे। और इसको भी दो पार्ट में हम देख सकते हैं, कौन कौन सा? एक हो जाएगा आपका हिमालयी पर्वतीय वन, हिमालयन पर्वतीय वन, और एक क्या हो जाएगा दक्षिण भारतीय। और ना पर्वतीय वनों को अलग से पूछ सकता है बेटा, दस, दस बोलता हूं आपका, आठ में, चार में, दो में, ऐसा कहीं भी पूछ सकता है, राइट। और जब ऐसा पूछेगा तो आपको खुद इसी में आठ के लायक में कंटेंट यहीं पे आपको निकाल के दिखा दूंगा, don't worry. मतलब किसी भी वनों को वो आठ नंबर तक पूछ सकता है, आप इसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहें। हिमालयन पर्वतीय वन जो हिमालयी क्षेत्रों में पाई जाएगी और दक्षिण भारतीय पर्वतीय वन जो साउथ इंडियन क्षेत्रों में पाई जाएगी। मैंने कहा कि अधिक ऊंचाई पर यह वन पाई जाती है, वर्षा से इसका संबंध नहीं है, इसका सीधा सीधा जो संबंध है वो है ऊंचाइयों से। तो आप इन पॉइंट्स को भी चाहे तो वहां पर एड ऑन कर सकते थे या लिख सकते थे। इन वनों का संबंध वर्षा से कम है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं है, वर्षा तो होगी जी, वनों को वर्षा की आवश्यकता होती है, नो डाउट है ना, इसमें कोई दो राय है नहीं, किंतु वर्षा की आवश्यकता उतनी नहीं है जितनी हम यहां पे एक्सपेक्ट करते हैं। नॉर्मल जो बारिश है वो होनी चाहिए, ठीक। खासियत क्या है, ये शंकुआकार होती हैं, इनकी जो स्ट्रक्चर जो शेप है वो कैसे रहता है, कॉनिफेरस, यानी कि शंकु आकार में होती है। कारण ये होता है कि उन क्षेत्रों में होने वाले बर्फबारी को क्या कर सके, ये रोक सके, ठीक है। जैसे हिमालय पर्वतीय वनों की अगर यहां पर हम बात करते हैं तो निचले हिस्से से जो आपको देखने को मिलता है पर्णपाती वनों से शुरू होता है शिवालिक के नीचे से, यानी कि हिमालय के गिरिपात से, और फिर यहां से आपको जो देखने को मिलेगा वो है देवदार चीड़ है, ठीक है। इसके अलावा आपको यहां पर देखने को मिलेगा चिनार, आपको देखने को मिलेगा चिनार की हम यहां पर बात करते हैं, है ना, हम ओक की बात करते हैं, चेस्टनट है। थोड़े से और ऊंचाई पर हम चलेंगे तो हमको जो है वो सिल्वर फर, सिल्वर फर ये सब आपको देखने को मिलेगा, ब्लू पाइन आपको देखने को मिलेगा, घास के मैदान होते हैं जिसे अल्पाइन कहते हैं वो आपको देखने को मिलेगा, तो ये सारी चीजें आपको कहां पर मिल रही हैं, हिमालयी वाले क्षेत्रों में मिलती हैं। साउथ india, अच्छा रीजन भी हम देख लेंगे तो रीजन में क्या क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ के क्षेत्र की अगर मैं बात करता हूं तो हिमालयन क्षेत्र में क्या क्या है आपका, जम्मू एंड कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड आपको मिलेगा, सिक्किम आपको मिल जाएगा, अरुणाचल प्रदेश आपको मिल जाएगा, नॉर्थ ईस्ट आप पूरा डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं असम को छोड़ के, क्योंकि वहां पे थोड़े कम है, ठीक है, ऐसा नहीं कि नहीं है, बट नॉर्थ ईस्ट आप पूरा डालेंगे तो ये चीज आपकी कवर हो जाएगी। ये हिमालयन वाला हो गया। आइए दक्षिण भारतीय वनों के अंतर्गत हम यहां पर बात करते हैं। तो ये जो वन आपको देखने को मिलते हैं विशेष रूप से कहां कहां पर है, एक तो आपको मिल जाएगा मध्य प्रदेश, यानी कि जिसको हम लोग जानते हैं सतपुड़ा वाले रेंज में, तो सतपुड़ा रेंज में आपको मिलेगा। इसके अलावा आपको साउथ india में, मतलब प्योर साउथ india में, यानी कि अन्नामलाई यहां पर मिलेगा, आपको मिल जाएगा पालनी हिल्स पर मिलेगा, पालनी की पहाड़ियों पर मिलेगा। इसके अलावा अगर यहां पर हम चलते हैं तो आपको मिल जाएगा नीलगिरी पर मिल जाएगा, नीलगिरी। और इनको, इन तीनों को याद रखना बेटा, इन तीनों को संयुक्त रूप से किसको किसको बोल रहा हूं मैं, नीलगिरी, पालनी और अन्नामलाई, यानी कि बिल्कुल जो प्योर साउथ india में है, इन्हीं को संयुक्त रूप से जाना जाता है शोलास के रूप में। क्या बोलते हैं, शोलास। तो देखो दो नंबर का क्वेश्चन अगेन यहां से बनेगा। आप मान के चलिए दो नंबर के क्वेश्चन ऐसे ही नहीं बन जाते, वो यहीं से ही उठकर आपके लिए आते हैं। तो प्रश्न आ सकता है कि ये शोलास क्या होता है, तो आप कहना शोलास जो होता है ये आपको बेसिकली कुछ नहीं है, ये दक्षिण भारतीय वनों को विशेष रूप से नीलगिरी, पालनी और अन्नामलाई में पाए जाने वाले पर्वतीय वनों को आपको पूरा लिखना है कि नीलगिरी, अन्नामलाई, पालनी में पाए जाने वाले वन नहीं, पर्वतीय वनों को शोलास कहा जाता है, जिनमें प्रमुख जो है जैसे वनों के नाम है, फॉर एग्जाम्पल यहां पर आप लिख लीजिएगा वैटल है, है ना, इसके अलावा आपका लेरेल है, लेरेल है, मगलोनिया है, ये सब यहां पर मिलेगा। क्षेत्र की अगर हम बात कर लीजिए तो सेम आपका तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, ये आपके मेजर एरिया हैं जहां पर ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल। तो इस प्रकार से आप आठ नंबर के लायक आराम से बाइफरकेट कर सकते हैं। उनकी खासियत, उनकी विशेषताएं बताएं, अधिक ऊंचाई पर पाई जाती हैं, ये ठंड के प्रति संवेदनशील होती हैं, इनका जो आकार है वो कॉनिफेरस यानी कि शंकु के आकार का होता है, काफी ऊंची होती है, काफी सीधी होती है, मुलायम होती है एंड ऑल। जैसे आप यहां पर देख पाएंगे तो आपको नजर आ रहा है, ये हमने दिखा दिया था उष्णकटिबंधीय सदाबहार, इसको पर्णपाती। ये जो वन आपको नजर आ रहा है ये कटीले वन और झाड़ियां हैं, ज्यादा हाइटेड नहीं होती, बताया हमने दो मीटर होती, पतली होती, ज्यादा चौड़ी नहीं होती। ये जो वन आपको नजर आ रही है बिल्कुल शंकु के शेप में, यानी कि बिल्कुल कॉनिफोरस, कॉनिफेरस आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल इस प्रकार के शेप में आपको यहां पर दिख रहे हैं, ये ऐसे शेपिंग बनाते हुए आपको नजर आएगा। ये यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, जितने आपके वन होते हैं ज्यादातर इस प्रकार की शेप में आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ये पूरा शंकु की शेप में, ये आप देखिए, ये ऐसा है ना, यहाँ पर भी आप आएंगे तो इस प्रकार के वन देखिएगा। ये देखिए, ये पूरा शंकु आकार है, ये ऐसा, ये सब के सब इसी आकार में है, ये ऐसा ऑलमोस्ट मोस्ट ऑफ द जो आपको फॉरेस्ट हैं ये इसी प्रकार से मिलेंगे। हमारे साइड में ऐसा नहीं, हमारे जैसे इन वनों को देखो, ये थोड़े उल्टे दिखेंगे आपको। ये देखिए इधर है, यहाँ पर खैर शंकु दिख नहीं रही है, ये देखो ये शंकु नहीं, ये उल्टा दिख रहा है, ये ऐसे गोभी के टाइप दिख रहा है ना, ये ऐसे दिख रहा है, दिख रहा है, ये ऐसे है, ये ये शंकु आकार नहीं है, शंकु में तो तुम्हारा पूरा ऐसे रहता है, ये ऐसा ऐसा है ना, तो ये शंकु के शेप में नहीं है। शंकु वाला जो वो आपने यहाँ पर देखा, ये कॉनिकल शेप में, ये सब वन आपको यहाँ पर कॉनिकल शेप में ये आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ये जो है इनकी खासियत है, ये ऐसे ही मतलब बढ़ते हैं, ऐसे ही पैदा होते हैं, राइट। चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं एक और जो प्रकार हमारे पास जो बच रहा है वो कौन सा है, तो वो हो जाएगा आपका मैंग्रोव वन, यानी कि इसको बहुत सारे नामों से जाना जाता है। हमने बताया लिटोरल बोल लो, टाइडल बोल लो, ज्वारी बोल लीजिए, है ना। ऐसे क्षेत्र जहां पर समुद्री क्षेत्र है, मतलब समुद्री क्षेत्रों में, कौन सा क्षेत्र बताया हमने, समुद्री क्षेत्रों में ये वन जो है वो पाए जाते हैं। इन वनों की खासियत ये है ना कि इनकी जड़ें काफी मजबूत होती हैं, रूट्स आर वेरी स्ट्रॉन्ग, जड़ें मजबूत होती हैं। बोला क्यों मजबूत होती हैं सर, कुछ तो कारण होगा मजबूती का। बोला है बहुत बड़ा कारण है। जड़ें इसलिए मजबूत होती हैं क्योंकि यहां पर यदि आप देखेंगे तो समुद्र के खारेपन को ये तो झेल पाती हैं। पहला समुद्र के खारेपन को, क्वेश्चन यह भी आ सकता है अलग से 2 या 4 नंबर में कि भारत में मैंग्रोव वनों का महत्व, क्वेश्चन ऐसा आ सकता है। वैसे वनों का महत्व अलग है, लेकिन मैंग्रोव वनों का महत्व ये थोड़ा अलग हो जाएगा, मतलब बाकी वन जैसा तो है ही, जैव विविधता के लिए इंपॉर्टेंट है, ऑक्सीजन के लिए इंपॉर्टेंट है, जो कॉमन है वो तो लिखना ही तुम, लकड़ियों के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी तो लिखना है। आवास है वो बहुत सारे जीव जंतुओं का, इन्वायरमेंट वाला टच हल्का सा आप वहां पर दे सकते हैं। अलग जो खासियत यह है कि भाई समुद्र के खारेपन को क्या करती हैं, झेल सकती हैं, salinity of water, sea water जो रहते हैं इसको झेल सकती हैं। दूसरा भाई इसकी एक और खासियत यह है कि ये जो रहती है ना, ये जो आपके मैंग्रोव जो वन होते हैं, ये आपके भूमि कटाव को या तटों के कटाव को, कोस्ट इरोजन जो होता है, तो तटीय कटाव को, कोस्ट इरोजन को क्या करता है, ये प्रिवेंट करता है, यानी कि रोक देता है ये, ठीक है, इसलिए ये खासियत है। Got it. बाकी दो चीजें तो हैं कि भाई ये समुद्र के लिए, जीव जंतुओं के लिए आवास का आ, काम करती है, इसका मेडिकल पर्पस भी है, यानी कि औषधि निर्माण में भी इनका यूज होता है। तो ये सब बहुत सारे मल्टीपल इसके उपयोग हैं और इनके गुण होते हैं। जड़ें काफी अच्छी होती है, मजबूत होती हैं, ठीक। क्षेत्र की अगर यहां पर हम बात करते हैं कि किन क्षेत्रों में पाया जाता है, तो क्षेत्र अगेन वही हो जाएगा आपका, जैसे कि सभी तटीय क्षेत्र, विशेष रूप से सुंदरवन, जो कि किसका डेल्टा रीजन है, गंगा और ब्रह्मपुत्रा का। इसके अलावा अगर यहां पर आप देखेंगे तो गोदावरी, कृष्णा, ये डेल्टा वाला रीजन हो जाएगा। महानदी, ब्राह्मणी डेल्टा वाला रीजन है, ठीक है ना। आपका कावेरी डेल्टा वाला रीजन है। आपका गुजरात के तटीय क्षेत्र जो है, गुजरात के कोस्टल रीजन, तटीय क्षेत्र, इन सभी स्थानों पर आपको इनकी प्रधानता यानी कि मुख्यता आपको देखने को मिलेगी। वहीं दूसरी ओर इसके अगर मैं कुछ वृक्षों के नाम या प्रकारों की अगर मैं बात करता हूं तो वृक्ष के जो नाम हो जाएंगे आपको यहां पर मिल जाएंगे। जैसे उदाहरण के तौर पे फॉर एग्जाम्पल यहां पर आ जाए तो ताड़ हो जाएगा, ठीक है, एंगर हो जाएगा, नारियल हो जाएगा, नारियल, सुंदरी, ये ये सब क्या है, इन प्रमुख वृक्षों के नाम है। तो आपने देखा कि भाई आपके जो क्वेश्चंस हैं इतने से ही आएंगे, इसके बाहर नहीं आएगा। मतलब आपने इस पूरे चैप्टर को मात्र एक पेज में समेटा है। मेरी बात आई थिंक आप सभी को समझ आ गई होगी। तो इस प्रकार से इन चीजों को अपने को याद रखना है कि क्या-क्या चीजें हम पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं, और क्या-क्या हमारे काम की और कैसे हमको बनाना है। जैसे यहां पर आप देख पा रहे हैं तो इन वनों को हम क्या बोलते हैं, इनको हम जानते हैं मैंग्रोव जो वन होते हैं उसके एक प्रकार है, और मैंग्रोव वन जो है आपको सुंदर सुंदर वन आपको पश्चिम बंगाल वाले रीजन में आपको देखने को मिलेगा। तो होप सो आप सभी को ये चीजें समझ आई होंगी। उम्मीद करता हूं कि आपने ये चीजें अच्छे से पढ़ी होंगी। आप वापस आके यहां पर इसको एक बार और रिकॉल करें, इसको देखें। क्वेश्चन इसी से संभावित और ऐसे ही आपको पूछे जाएंगे। 2 4 8 10 नंबर के सबके प्रश्न यहीं से आपने बनने वाले हैं, राइट। और अगर आता है तो आप इस प्रकार से बड़े क्वेश्चन को भी ऐसे इस पैटर्न में या हॉरिजॉन्टल लाइंस वाले पैटर्न में, कॉलम वाले पैटर्न में आप बिल्कुल बनाइए। इनफैक्ट बनाना चाहिए, चेकर्स का इंप्रेशन अच्छा जाता है, मार्क्स अच्छे मिलते हैं और आपका जो नंबर है और सिलेक्शन होने के चांसेस हैं वो भी बढ़ जाते हैं। तो हम मिलेंगे किसी और ऐसे वीडियो में, तब तक आप बने रहे हमारे साथ competition Community के साथ। थैंक यू सो मच, जय हिंद।